गुड इवनिंग एवरीबॉडी मेरे सभी प्यारे बच्चों, मेरे दोस्तों, सभी आ गए कि नहीं आ गए? सुशीला रानीवाल जी आ गई हैं, जय हिंद। और कहाँ है मेरे स्टूडेंट सभी? बेटा, आज का जो हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, आपको पता है supreme court, कल भी हमारी क्लास चली थी, लेकिन कल हमारी क्लास थोड़ा लेट चली थी तो मुझे नहीं लगा आपको हो सकता है इसके बारे में इन्फॉर्म ना हुआ हो तो आप कल आ नहीं पाए थे। तो मैं सभी अपने मोबाइल को थोड़ा ऑन कर लेता हूँ, जिससे मुझे पता चलता रहे। बेटा बताओ, आवाज़ अच्छी आ रही है कि नहीं आ रही है? फिर हम क्लास लेना शुरू करते हैं, तभी तक हमारे सारे स्टूडेंट आ जाओ और जो भी है कंफर्मेशन देते रहो कौन कौन आ गए हैं। और जो हमने कल तो क्लास ली थी, लेकिन थोड़ा सा क्विक revise आप पूरे supreme court का कराएँगे। आज दोबारा से मैं पूरे supreme court को पढ़ाऊँगा, साथ ही बाद में कुछ चार या पाँच क्वेश्चनों को भी मैं कराऊँगा। तो जो भी आ, हमारे व्यूअर जो देख रहे हैं और जो अपने दोस्त हैं उनको इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। और आपको पता है कि जो पॉलिटी है, पॉलिटी हमने शुरुआत करी थी बिल्कुल बंडे की तरह, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि धीरे धीरे पॉलिटी का जो स्तर है वो काफ़ी ऊंचा चला गया है। अब आपके जब आप क्लास लेते हो तो आपको पता चलता होगा, मैंने पॉलिटी के स्तर को काफ़ी ऊंचा पहुंचा दिया है और महत्वपूर्ण भी है बेटा। ये क्यों महत्वपूर्ण है ये आपको पता होगा, ये इसलिए महत्वपूर्ण है। चलिए जगवीर सिंह जी आ गए, हेलो, चलो आ जाते हैं, फिर मैं शुरू करता हूं। बेटा जो कल हमने पढ़ाया था, थोड़ा सा मैं आज इसका क्विक रिकैप जरूर करूंगा। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, supreme court है, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं, सभी आते रहेंगे जाते रहेंगे, कोई बात नहीं है, लेकिन हम अपने टॉपिक को पढ़ाना शुरू कर देते हैं क्योंकि तो बेटा चलिए शुरू करते हैं। तो यह है supreme court of India, supreme court of India. हम इसी supreme court of India के बारे में बताएंगे। ये हमारे भारत की सर्वोच्च न्यायालय है। न्याय देने की जितनी भी हमारी संस्था है ये सर्वोच्च है। जैसे हमारे यहां पर सरकार है और सरकार के तीन स्तंभ होते हैं बेटा, एक तो कार्यपालिका है, दूसरा हमारी व्यवस्थापिका है और तीसरी है हमारी न्यायपालिका। तो आज हम बात करेंगे अपनी संघ न्यायपालिका के बारे में और संघ न्यायपालिका के शीर्ष में है हमारा supreme court.
यूँ तो हमारी जो व्यवस्थापिका है और कार्यपालिका है बेटा दोहरी है, क्योंकि ये संघ के लिए अलग होती है और राज्य के लिए अलग होती है, और दोनों ही जो व्यवस्थापिका और कार्यपालिका एक दूसरे के कार्य क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं करती है। लेकिन supreme court ये वो संस्था है जो अपने आप में सर्वोच्च है और भारत के जितने भी न्यायालय हैं सभी पर इसके निर्णय आबद्धकारी होते हैं और कोई भी न्यायालय इसके आदेश को मानने के लिए मना नहीं कर सकता। यहाँ तक कि इनके आदेश को अन्य न्यायालयों में हम एक बतौर सबूत के लिए भी पेश कर सकते हैं। यही है हमारा supreme court. तो आज आपको हम पढ़ाना शुरू करते हैं। हाँ, कल क्लास थोड़ी लेट हो गई थी क्योंकि यहाँ पे थोड़ा एक जन्मदिन था, जन्मदिन की वजह से मैं थोड़ा लेट हो गया था। चलिए बेटा, आज हम क्योंकि हम कल का थोड़ा revise करवा रहे हैं, इस कारण मैं थोड़ा थोड़ा बताता चलूँगा बेटा। चलो तो supreme court के बारे में मैं थोड़ा कमेंट बाद में देखूँगा, पहले पूरा पूरा मैं टॉपिक पढ़ा देता हूँ, फिर उसके बाद में कमेंट देखता हूँ। चलिए, अगर हम supreme court की बात करते हैं तो बेटा supreme court की जो स्थापना है, स्टेब्लिश्ड जो हुआ है ये वन अक्टूबर, फर्स्ट अक्टूबर 1937, ठीक है, अंडर द गवर्नमेंट एक्ट, जो इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1935 के अंतर्गत, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1935 के अंदर ये कंस्टिट्यूएंट हुआ था। लेकिन इनिशियल पोजीशन, तब ये 1937 में जब इसकी स्थापना हुई थी, ये supreme court के नाम से नहीं जाना जाता था। इसका नाम क्या था? संघीय न्यायालय। क्या नाम था इसका बेटा? याद रखना एक बार, संघीय न्यायालय, जिसको हम फेडरल कोर्ट कहते हैं। फिर इसके बाद क्या हुआ, उन्नीस में हमारा देश आजाद हुआ, हमें अधिकार मिला कि हम अपना संविधान स्वयं बनाएँ, और 28 जनवरी 1950 को हमारे इसी फेडरल कोर्ट को हमने एक नया नाम दिया, उसका नाम हो गया supreme court, यानी सर्वोच्च जो हमारा कोर्ट है, जो हमारी उच्चतम न्यायालय है। तो 28 जनवरी 1950 याद रखें, इस समय इसको supreme court नाम मिला था। ये समझ लो कि ये फेडरल कोर्ट से ही फेडरल कोर्ट का नाम बदल के supreme court कर दिया गया था। और इसे सारे जो अधिकार प्राप्त थे, अधिकार जो इसको दिए गए थे, वो किसके दिए थे? पूरे भारत में न्यायपालिका का इसको सर्वोच्च अधिकारी बना दिया गया था। जो फेडरल कोर्ट था बेटा, सर्वोच्च जो न्यायालय है वो तो 1700 हमारे यहाँ चौहत्तर में ही बन गया था। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय आपने पढ़ा भी होगा, जो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 आया था उसके अंतर्गत एक supreme court बना था कलकत्ता में, और कलकत्ता में supreme court था, लेकिन उसका नाम supreme court था बेटा, लेकिन वो supreme court नहीं था। ठीक है, क्यों? क्योंकि supreme court के बाद फिर कहीं भी किसी भी न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती है। ये सुप्रीम है, सुप्रीम वाले सर्वोच्च। लेकिन एक बात याद रखना, लेकिन उस समय जो supreme court होते थे उनके फैसले के खिलाफ अपील की जा सकती थी लंदन के प्रिवी काउंसिल में। तो प्रिवी काउंसिल में की जाती थी तो वो supreme court अपने आप में नहीं था। चलिए, तो 28 जनवरी 1950 को एज ए supreme court इसको एक्नॉलेज कर लिया गया, तो आप याद रखें। चलिए, जहाँ तक हम इसके लोकेशन की बात करें तो नई दिल्ली में है, तिलक मार्ग पर है, आप कभी आइए यहाँ पे देख सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। इसका जो मोटो है बेटा कौन सा है, यतो धर्मस्ततो जय है। इसका मतलब होता है जहाँ पर धर्म है वहाँ पर हमेशा विजय होती है। ये इसका मोटो है, ये आपको दिखाई दे रहा है। ये पूरी supreme court की मोहर है जो मैंने आपको सामने यहाँ पर दिखाई है। supreme court की मोहर है, इस मोहर को आप अच्छे से समझ लो। जब ये फैसला लिया जाता है, जब ये, ये अपना डिक्री जारी करता है, अपना वर्डिक्ट जारी करता है, तो इसी मोहर को लगाया जाता है, उसी पर लिखा होता है यतो धर्मस्ततो जय, यानी जहाँ धर्म है वहाँ पर विजय होती है, जहाँ पर कर्तव्य परायणता है वहाँ पर क्या होती है, वहाँ पर विजय होती है। चलिए बेटा, अपने सभी दोस्त हैं उनके पास वीडियो को शेयर कर दो ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग देख सकें। चलिए इसके बाद देखते हैं कंपोजिशन मेथड, यानी supreme court कैसे बनता है, supreme court में जो जज हैं उनका गठन कैसे होता है। तो आज भी हमारे यहाँ पे बेटा कॉलेजियम व्यवस्था है, याद रखना कौन सी व्यवस्था है, कॉलेजियम व्यवस्था है। ये कॉलेजियम व्यवस्था क्या है इसके बारे में आगे चर्चा करूँगा। जो जज का जो टर्म है, जो मैंडेटरी रिटायरमेंट है, वो पैंसठ वर्ष है, यानी पैंसठ वर्ष के बाद कोई भी supreme court का जज नहीं रह सकता। यानी पैंसठ वर्ष अगर वो अपनी आयु प्राप्त कर लेता है, या पैंसठ ईयर टेन्योर नहीं है, यहाँ पर क्या है उसकी एज की बात कर रहा है, अगर वो पैंसठ वर्ष की आयु को प्राप्त कर चुका है तो वो मैंडेटरी यानी आवश्यक रूप से उसको रिटायर कर दिया जाएगा। बिल्कुल अतुल कुमार हेलो। चलिए रीना मीना भी आ गई है, गुड इवनिंग। ठीक है, चलिए तो थोड़ा देख लिया करो, बाद में भी कभी-कभी क्लास शुरू हो जाती है, आज भी थोड़ा लेट हो गया, आज टेक्नोलॉजी जो टेक्निकल थोड़ी प्रॉब्लम थी। नंबर ऑफ पोजीशन, हमारे supreme court में कितने जज हैं इनके लिए याद रखना, इस समय 34 हैं, 33 तो अदर जज में आता है और 1 सीजेआई होता है, chief justice of India, Bharat का मुख्य न्यायाधीश। तो इस समय भारत के supreme court में कुल मिलाकर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को मिलाकर 34 जज हैं supreme court में। अगर आप supreme court के वर्डिक्ट देखना चाहते हैं तो इस वेबसाइट का यूज कर सकते हैं www.sci.gov.in। तो इसमें आपको supreme court के बारे में, supreme court की रूलिंग्स के बारे में, उसके बहुत अच्छे अच्छे डिसीजन के बारे में, उसके सारे डिसीजन के बारे में आपको यहीं से जानकारी मिल सकती है। देखो इसको भी याद रखें। इस समय चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है कौन, यह भी आपको पता होना चाहिए, अरविंद बोबड़े हैं, इनको याद रखो। और ये कब से है बेटा, 18 नवंबर 2019 से है। रट लो, ये कभी क्वेश्चन तो नहीं आएगा लेकिन इनका नाम तो आ सकता है, सीजीआई कौन है। आगे चलते हैं। हमारे यहाँ पर supreme court के प्रांगण में बेटा एक तो महात्मा गांधी की मूर्ति लगी हुई है और एक स्टैचू बना हुआ है ये।
ये जो स्टेचू आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर एक बड़ी, यानी एक क्या है, एक माँ है और माँ के गोद में एक बच्चा है, ठीक है। और वो बच्चा भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, यानी छोटा बच्चा है और माँ ने अपने गोद में बिठा रखा है। ये supreme court में इसको स्थापित करने के पीछे रीजन क्या है बेटा, ये जरूर याद रखना है। It is a symbolic. Supreme court में कोई भी चीज होगी वो सिंबॉलिक होती है, प्रतीकात्मक होती है। यहां पर जो बच्चा है, बच्चा का मतलब है अभी जिसने जन्म लिया है, अभी वो बच्चा खेल रहा है, ये सिंबल है हमारे रिपब्लिक इंडिया का कि अभी हमारे भारत को रिपब्लिक बने बने 1985 तो हम रिपब्लिक बने हैं, उससे पहले तो हम बहुत दिनों तक गुलाम रहे हैं। बात समझ आ कि नहीं? तो अभी हमारा जो भारत है रिपब्लिक, जो वो अभी वो बच्चा है और एक बड़ा जो माँ है, माँ के माँ के दो हाथ दिखाए गए बिल्कुल समान आकार के हैं, ठीक है। तो लॉ जो विधि है हमारे यहाँ पर, जो हमारे यहाँ पर कानून है, उस कानून के हिसाब से ये गणतंत्र आगे बढ़ेगा और इसको नर्स कर रही है एक माँ। तो पूरी तरह से ये एक तरह से बताया गया है कि अभी हमारा जो जो हमारा लोकतंत्र है, जो हमारा रिपब्लिक है, जो हमारा गणतंत्र है, वो किस तरह से आगे बढ़ेगा और किन आधारों पर आगे बढ़ेगा, ये इस तरह से बताई गई है, ठीक है। यहां पे साथ साथ ध्यान रखना, ये जो स्कल्पचर है, ये जो मूर्ति है, वो किसने बनाई है, कभी ये क्वेश्चन आ जाए तो याद रखना बेटा, चिंतामणिकर, चिंतामणिकर ने इस मूर्ति का निर्माण किया है। एक और कभी क्वेश्चन आ जाए कि ये जो supreme court अभी मैंने आपको दिखाया था, ये वाला supreme court आपको दिखाया था, इस supreme court का जो मुख्य वास्तुकार कौन था, तो ये भी याद रखना गणेश भीकाजी देओलकर हैं, इसे भी रट लो, जी बी दियोलकर, दियोलीकर। इस तरह से कभी क्वेश्चन आ सकता है तो गलत नहीं होना चाहिए आपका, ठीक है। इसकी नींव किसने रखी थी? 29 अक्टूबर 1954 में इसकी नींव रखी गई थी बाय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद उस टाइम पे कौन कौन थे? रिसेंटली हमारे प्रेसिडेंट थे, president of India, president of Republic of India थे, ठीक है। चलिए बेटा आगे चलते हैं। तीसरा जो हमने इस टॉपिक को भी थोड़ा क्लियर कर दिया था कल, लेकिन आज थोड़ा सा और कर दे रहे हैं। संविधान का संरक्षक और मूल अधिकार का संरक्षक के रूप में है। तो हमारा जो संविधान है, जो हमारा supreme court है बेटा, वो संविधान का संरक्षक है। किस तरह से है वो मैं अभी आपको बताऊंगा। ये हमारा supreme court क्या है, मूल अधिकारों का भी गार्जियन है, और हमारा जो supreme court है उसको कहते हैं सामाजिक, मैं ऐसे लिख दे रहा हूं, सामाजिक क्रांति का संरक्षक, गार्जियन ऑफ सोशल रेवोल्यूशन, इसका भी बेटा ये संरक्षक है। अब तीनों को मैं थोड़ा थोड़ा एनालिसिस कर दूं। देखो बेटा, हमारे यहां पर संविधान सर्वोच्च है, ये आपको पता है। संविधान ही संघ को शक्ति देता है, अर्थात केंद्र को शक्ति देता है, और संविधान ही राज्य को शक्ति देता है।
राज्य के विषय हो या केंद्र के विषय हो, दोनों जो बांटे जाते हैं वो संविधान के अनुसार बांटे जाते हैं। राज्य को अलग निर्देश दिया जाता है, संघ को अलग निर्देश दिया जाता है। लेकिन बेटा हमारा जो संविधान है वो लिखित संविधान है, उसमें कुछ वाक्य होगा, कुछ वाक्य रचना होगी और उसे संघ के या केंद्र में जो सरकार है वो भी पढ़ेगी और उसे हमारा जो राज्य है राज्य भी पढ़ेगा और दोनों ही उसका मतलब अपने पक्ष में निकालने की कोशिश करेंगे। दोनों ही संविधान का निर्वचन अपने हिसाब से करेंगे, अपनी जो संविधान की व्याख्या अपने हिसाब से करेंगे। और अगर दोनों ही संविधान की व्याख्या अपने हिसाब से करने लगे तो क्या ये देश चल पाएगा? आप खुद सोच के बताइए, क्या ये देश चल सकता है? अगर मैं आपसे जैसे आप आप एक, एक कमरे में है, समझना इस बात को, एक कमरे में है आप और कमरे में क्या है, बेड वहां पड़े हुए हैं, बेड पड़े हुए हैं दो। अब बेड पड़े हुए, मैंने कहा कि जाओ अपने अपने बेड पर सो जाओ। अब तुम दो लोग हो तो अब क्या है, एक लेफ्ट वाला बेड, एक राइट वाला बेड, और दोनों उदम, वो दोनों वहां पर लड़ रहे हैं कि नहीं, मैंने तो सर ने तो ये कहा है कि इस बेड पर जाके सो जाओ, अब मैं तो इस बेड पर सोऊंगा। सामने वाला कहेगा नहीं मैं तो इस बेड पर सोऊंगा, वो कहेगा मैं इस बेड पर सोऊंगा। तो ये दोनों मेरे सेंटेंस तो एक ही बोला है ना दोनों, लेकिन अब मैंने बोला कि एक एक बेड पे सो जाओ, लेकिन अब मैंने ये नहीं बोला इस चीज में कि आपको इस बेड पे सोना है कि इस बेड पे सोना है, लेकिन वो झगड़ किस बात पे रहे कि मैं इस बेड पे सोऊं कि इस बेड पे सोऊं। बात समझ में आएगी नहीं? इसी तरह से वो क्या है, इसी प्रकार से अगर supreme court नहीं होता, अगर supreme court नहीं होता तो दोनों ही सोने के लिए लड़ते रहते, संघ अलग लड़ता और राज्य अलग लड़ता और हमारा देश का तो बंटा ढार हो जाता। बात समझ आएगी नहीं? तो तुम चाहते हो देश का बंटा ढार हो जाए, और अगर तुम देश का बंटा ढार नहीं करवाना चाहते हो तो फिर संविधान की व्याख्या करने का बेटा किसी न किसी को अधिकार हो। संविधान की व्याख्या को कहा जाता है संविधान का निर्वचन। क्या कहा जाता है? इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। ये संविधान की व्याख्या नहीं बोला जाएगा, आपसे क्या बोला जाएगा? संविधान का निर्वचन। तो संविधान के निर्वचन या संविधान की व्याख्या का अंतिम अधिकार हमें एक न्यूट्रल पर्सन को दे दिया है, जो ना सुप्रीम, जो ना कार्यपालिक, जो ना संघ का है, जो ना यूनियन है, यानी जो, जो ना तो केंद्र का है और ना राज्य का है। ठीक है, पहली बात है कि न्यूट्रल संस्था का निर्माण कर दिया हमने, और न्यूट्रल संस्था का निर्माण करने के साथ साथ हमने ये कहा कि ये जो व्याख्या करेगी, जो ये संस्था है जो ये व्याख्या करेगी, केंद्र को राज्य को दोनों को मानना पड़ेगा। फिर उसमें तुम चैचाऊ नहीं कर सकते हो कि नहीं मैं नहीं मानूंगा, मानना पड़ेगा, आपको एक काम है। तो संविधान की अंतिम व्याख्या करने का अधिकार किसे है? supreme court को है। तो यहां पे मैं ये भी लिख सकता हूं, संविधान की अंतिम व्याख्या या संविधान का निर्वचन।
और इस निर्वचन से क्या है, बंधे हुए हैं हमारे केंद्र और हमारा राज्य। अभी केंद्र राज्य क्या है ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, ठीक है। तो ये संविधान की व्याख्या करके केंद्र और राज्य के बीच के संघर्ष को बचा लेता है और हमारा देश आसानी से चलता रहता है। केंद्र और राज्य को इस पर भरोसा होता है और ये अगर अपने तरह से जिस प्रकार से व्याख्या कर दे उस व्याख्या को केंद्र और राज्य दोनों मानते हैं। पहली बात समझ में आ गई नहीं, संविधान का संरक्षक कैसा है। दूसरा देख लो, supreme court मूल अधिकार का संरक्षक है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आर्टिकल 22 है, अब मुझे आप मत पूछना क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं। चलिए थर्ड देख लीजिए, सामाजिक क्रांति का संरक्षक है। सामाजिक क्रांति मैंने आपको उस दिन भी बताया था, सामाजिक क्रांति का मतलब क्या होता है कि अगर किसी को शोषित किया जाता है, किसी को दबाया जाता है, आप ही है, आपको कोई लगातार दबाता रहे तो दो दिन मान जाओगे, तीन दिन मान जाओगे, चार दिन मान जाओगे, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा आपके अंदर का गुबार, ठीक है, अचानक फूट पड़ेगा। और कहते हैं ना कि किसी गरीब को ज्यादा नहीं दबाना चाहिए। कब मिथुन चक्रवर्ती की बहुत सारी फिल्में जो पुरानी है उसमें ये बड़ा डायलॉग आता है कि गरीब को इतना भी मत दबाओ कि जब वो रिएक्ट करे तो बड़ा खतरनाक रिएक्शन हो। समझ में आएगा नहीं? तो हमने ये देखा है कि किसी भी चीज को अगर आप दबाओगे तो एक्शन और रिएक्शन के रूल लागू होते हैं। तो जिसको जितनी तेजी से दबाओगे, जितना ज्यादा दबाओगे, उसमें एक प्रत्युत्तर देने वाली शक्ति भी अपने आप उत्पन्न हो जाती है और वही सामाजिक क्रांति का वाहक होती है। तो supreme court क्या करता है, लोगों को शोषित होने से बचा लेता है। जब व्यक्ति शोषित नहीं होगा, ठीक है, तो वह इतनी बड़ी मात्रा में सामाजिक क्रांति भी नहीं करेगा। यही रीजन है कि आज 1947 में हम आजाद हुए हैं और भारत में कोई भी बड़ी सामाजिक क्रांति नहीं हुई है इस संविधान के अगेंस्ट, इन सरकारों के अगेंस्ट। यहां तक कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बेटा, हमारे यहाँ के लोग, हम चाहे भले ही कितनी भी बुराई करते रहो, ये इंडिया है, ये इंडिया है, हम अमेरिका और तुलना करते रहें, आज हमारे यहाँ पर लोकतांत्रिक तरीके से जो चुनाव होते हैं, चुनाव में जो पार्टी जीत जाती है, कभी भी दूसरी पार्टी ये नहीं कहती अरे नहीं, नहीं मैं तो प्रधानमंत्री रहूंगा, मैं नहीं मानना, ऐसा तो नहीं करती। लेकिन आज आपने देखा होगा अमेरिका में क्या हो रहा है, ट्रंप कह रहा है नहीं ये तो ये तो गलत इलेक्शन हो रहे हैं, उधर वो कह रहा है कि नहीं ये तो अच्छे इलेक्शन हो रहे हैं। तो सोचो कि वो उन डिसीजन को मानने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन कम से कम साठ साल तक सरकार में रहने वाली कांग्रेस भी अगर एक बार इलेक्शन हारी तो उसने इस बात को स्वीकार किया। अगर बीजेपी इलेक्शन हारी तो उसने ये स्वीकार किया कि हाँ हमने इलेक्शन हम हार गए हैं, फिर हम पांच साल इंतजार करेंगे। लेकिन वहां पर ऐसा नहीं है। तो हम कुछ मामलों में हमारा लोकतंत्र अमेरिका से भी ज्यादा सुदृढ़ है, ठीक है, अमेरिका से भी ज्यादा हमारा लोकतंत्र गहरा है और हमें इस लोकतंत्र की कद्र करनी चाहिए। और कद्र तब होगी जब जनता भी अपने लोकतांत्रिक अधिकारों को समझे।
हमारे यहाँ पे मात्र 60 परसेंट वोटिंग होती है। इसका मतलब यह है बेटा 40 परसेंट तो लोग, लोगों लोगों को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कौन सरकार है, कौन सरकार नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब 60 परसेंट में जिसको 20 परसेंट वोट मिल जाते हैं वही बेटा जीत जाता है। तो हमारा लोकतंत्र कहते हैं ना, लोकतंत्र खतरे में, लोकतंत्र तो आपकी वजह से खतरे में है, क्योंकि आप लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन नहीं कर रहे हैं। आपको वोट डालने का अधिकार दिया गया है, आप उसका पालन नहीं कर रहे हो। तो इस तरह की बहुत सारी आपको ये चीजें दिखाई दे रही हैं, तो देती रहेंगी, क्योंकि कम हम भी नहीं है और कम तुम भी नहीं हो। ठीक है, चलिए बेटा अब आगे आ जाते हैं यहाँ पर। तो यूनियन जुडिशरी यानी संघ न्यायपालिका, संघ न्यायपालिका आर्टिकल है 124 टू 147। ठीक है, तो यहाँ पर 124 में क्या दे रखा है बेटा, यहाँ पे मैं बोलता जा रहा हूँ, लिखूँगा कुछ नहीं। यहाँ पे दे रखा है supreme court का गठन, ठीक है, और 125 में दे रखा है वेतन, 126 में दे रखा है कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश, 127 में दे रखा है तदर्थ न्यायाधीश, इसके बाद दे रखा है सेवानिवृत्त न्यायाधीश, इसके बाद दे रखा है अभिलेख न्यायालय, फिर supreme court की जगह के बारे में बताया गया है, इसमें मूल अधिकारता है, इसमें कुछ मामलों में अपील की अधिकारता है, ठीक है, सिविल मामलों में अपील की अधिकारता है, और 124 में आपराधिक मामलों में अपील की अधिकारता है। इस प्रकार से मैंने एक ट्रिक बनाई है, गवे का तस आज मुझे कुछ शिकायत आपसे है। इस तरह से आप इस ट्रिक को आराम से याद रख सकते हो। गा से क्या बन जाएगा, गठन बन जाएगा, वे से वेतन, का से कार्यकारी, ता से बन जाएगा तदर्थ, सा से बन जाएगा सेवानिवृत्त, आ से बन जाएगा अभिलेख, जा से बन जाएगा जगह, मुझसे बन जाएगा मुझे, मुझे से बन जाएगा आपका मूल अधिकारता, और कुछ से बन जाएगा कुछ मामलों में शिकायत, ठीक है, कुछ मामलों में अपील, शिकायत से बन जाएगा सिविल मामलों में अपील, आपसे बन जाएगा आपराधिक मामलों में अपील। ठीक है, इस तरह से आपको ये आर्टिकल आराम से याद हो जाएँगे और इसको याद करने के लिए आपको बहुत ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अभी जो 137 है ये भी अदर इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, और ये आर्टिकल कहता है न्यायिक पुनरीक्षण के बारे में। ठीक है, न्यायालय जो है वो अपने वर्डिक्ट का दोबारा से पुनरीक्षण कर सकता है। ठीक है, तो न्यायिक पुनर्वलोकन जो होता है, जुडिशियल रिव्यू होता है, वो बेटा 137 में है। 141 जो article, another important article of Supreme Court, ये कहता है कि supreme court के जो भी वर्डिक्ट होंगे, supreme court के जो भी फैसले होंगे, supreme court की जो भी डिक्री जारी होगी, वह सभी न्यायालयों पर आबद्धकारी होगी और उनको ये मानना पड़ेगा। आर्टिकल 143 क्या कहता है, सलाहकारी अधिकारिता के बारे में बात करता है कि राष्ट्रपति सलाह मांग सकता है, परामर्श मांग सकता है, तो परामर्श वो देगा या नहीं देगा आगे हम बताएँगे, आगे इसके बारे में चर्चा करेंगे। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया, और ये मैंने आपको ट्रिक भी बता दी, बहुत सारे आर्टिकल भी बता दी, ये इंपॉर्टेंट ट्रिक है और बेटा इसको आपको याद रखना है। सीधे सीधे कभी का आज मुझे कुछ शिकायत आपसे है, और उंगलियों पर रटते जाना, गा से गठन, वे से वेतन, का से कार्यकारी, ता से तदर्थ, सा से सेवानिवृत्त, आ से बनेगा आपका अभिलेख, और जा से बनेगा जगह, मुझ से बनेगा मूल अधिकारता, कुछ से बनेगा कुछ मामलों में अपील, शिकायत से बनेगा सिविल मामलों में अपील, आपसे बनेगा आपराधिक मामलों में अपील। तो इस तरह से ही हो गई ट्रिक खत्म। आगे चलते हैं बेटा, ठीक है। अब आ जाते हैं उच्चतम न्यायालय का गठन, ठीक है। अब मैं आर्टिकल आपको बता चुका हूं, तो मैं अब आपको आर्टिकल सभी नहीं बताऊंगा। तो चलिए, जब हमारा supreme court बना 28 नवंबर 1950 को, ठीक है, तो क्या हुआ यहां पर, उस समय एक मुख्य न्यायाधीश था और सात अन्य जज थे। तो हमारा supreme court एक मुख्य न्यायाधीश और अन्य जज से मिलकर बनेगा। हमारा जो, जो उच्च न्यायालय है वो क्या होगा, समझ में आएगी नहीं क्या है? हमारे उच्च न्यायालय एक मुख्य न्यायाधीश होगा हमारे उच्च न्यायालय में, ठीक है, उसको, उसको क्या कहते हैं, सीजीआई। और क्या होगा, और अदर जज से मिलकर बनेगा, ये तो होगा। अब ये अदर जज कितने होंगे इसका डिसीजन करेगा हमारा संसद। संसद समय समय पर जज की संख्या बढ़ा सकता है, घटाएगा नहीं बेटा, ये बढ़ा सकता है लेकिन घटा नहीं सकता, ये जरूर याद रखना, ठीक है। तो एक बात भी याद रखना, संसद अन्य जजों की संख्या बढ़ा सकता है, डिक्रीज नहीं कर सकता है, ठीक है। 1950 में यही था, लेकिन अदर जज बता रहा हूं मैं, ये सब अदर जज ये जो है 1956 में सात से अदर जज कर दिए 10, उसके बाद 1960 में 13 कर दिए, 1977 में 17 कर दिए, 1986 में 25 कर दिए, 2009 में 30 कर दिए और 2019 में 33 कर दिए, ठीक है। और एक सीजीआई तो बेटा सबके साथ जुड़ा ही रहेगा, एक सीजीआई। तो अब आप सारे सारे चीजें बता सकते हो, यहाँ पे 11 हो गए, यहाँ पे 14 हो गए, यहाँ पे 18 हो गए, यहाँ पे 26 हो गए, यहाँ पे 31 हो गए और यहाँ पे हो गए 34, ठीक है। आगे चलते हैं। ये तो हमारे supreme court का क्या हो गया, गठन हो गया कि supreme court कैसे कैसे बनेगा। यहीं पे देख लीजिए अपॉइंटमेंट ऑफ जज, कि जज की नियुक्ति कौन करता है। कभी ये प्रश्न आ जाए कि जज की नियुक्ति कौन करता है, तो बेटा प्रेसिडेंट करता है, राष्ट्रपति जज की नियुक्ति करता है, ठीक है नहीं। ये अन्य जो जज हैं, अभी हम किसकी बात कर रहे हैं बेटा, अन्य जजों की बात कर रहे हैं। चौंतीस हैं बेटा, दिखाया तो 2019 में मैंने बताया, तैतीस प्लस एक बराबर चौंतीस, ठीक है रीना, अब समझ में आ गया होगा आपको। अपॉइंटमेंट ऑफ जज में देखिए कि जज की जो नियुक्ति है वो कौन करता है, तो जज की नियुक्ति कौन करता है, बाय प्रेसिडेंट. प्रेसिडेंट अपॉइंट जज, प्रेसिडेंट जज को अपॉइंट करेगा। बात समझ में आएगा नहीं, किसको, अदर जज को। अब बताओ ये जो राष्ट्रपति है वो तो कार्यपालिका का प्रमुख है, कार्यपालिका का प्रमुख है या नहीं? अब अगर राष्ट्रपति अपने मर्जी से जज की नियुक्ति करने लगेगा तो supreme court में सारे जो जज हैं वो सारे के सारे जो सरकार होगी, जो मौजूदा सरकार होगी, उसी के बन जाएँगे जज। तो फैसला किसके पक्ष में देंगे? उसी सरकार के पक्ष में फैसला देंगे, ठीक है। और हमने डीपीएसपी पढ़ाया था कि हमारे यहाँ पे डीपीएसपी है कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण। कार्यपालिका और न्यायपालिका एक दूसरे से अलग रहनी चाहिए, वरना न्यायपालिका जो कार्यपालिका के द्वारा न्यायपालिका बनाई गई है, क्या वो कार्यपालिका के द्वारा दिए गए आदेशों के खिलाफ जा सकती है? क्या वो उन्हें किसी कार्य को करवाने के लिए बाध्य कर सकती है? ऐसा नहीं कर सकती। तो हमारे जो supreme court है, इसका श्रेय supreme court को जाना चाहिए। supreme court ने बड़ा ही अच्छी इसमें फैसला दिया है, वो थोड़ा सा अब आप समझ लो, है ना। चलिए ओके, अब देखो समझो। अदर जज, जज appointed by president by the advice of CJI, मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर जज नियुक्त करेगा, ठीक है। कौन करेगा? राष्ट्रपति। किसकी सलाह पे करेगा? मुख्य न्यायाधीश की सलाह पे करेगा। हाँ बिल्कुल, आर्टिकल 50 है, मैंने बताया नहीं था क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूं डीपीएसपी। श्याम चौधरी मैं डीपीएसपी पढ़ा चुका हूं, इसलिए नहीं बताया था, ठीक है। ये जो सीजेआई है वो क्या करेगा? इसकी सलाह पर राष्ट्रपति नियुक्त करेगा। दोनों मंत्र याद रखना कि राष्ट्रपति नियुक्त करेगा मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर, ठीक है। अब देखो, अब यहां से एक विवाद पैदा होता है, एक डिस्प्यूट पैदा होता है। इस बात को अच्छे से समझ लो। क्या डिस्प्यूट पैदा हुआ कि सीजेआई के परामर्श, सीजेआई ने कोई परामर्श दिया, मान लो तुम सीजेआई हो, तुम क्या हो? मुख्य न्यायाधीश हो, ठीक है। अब तुम मुख्य न्यायाधीश हो, तुमने चार नाम दिए, एक का नाम रख दिया अमर, एक का नाम रख दिया अमित, एक का नाम रख दिया रोहन, एक का नाम रख दिया किसी लड़की का भी नाम रख दो शालिनी, ऐसे नाम रख दो। चार, इस सीजेआई ने चार नए जज की नियुक्ति का परामर्श दिया, किसको? प्रेसिडेंट को, राष्ट्रपति को। यानी इसने सलाह दी, इसने प्रेसिडेंट ने कहा कि ऐसा नए जज बनाने हैं तो अच्छा सलाह दो, तो इन्होंने दिया चार जजों की सलाह दी कि इनको आप जज बना दो। तो सीजेआई की सलाह को मानने के लिए क्या राष्ट्रपति बाध्य है अथवा नहीं, ये जरूर याद रखना, ठीक है। तो यहां पर विवाद पैदा हो गया, ठीक है। तो प्रेसिडेंट ने एक बार मना कर दिया, नहीं तुम जो सलाह दे रहे हो उसे मैं नहीं मान रहा हूं, चलो दूसरी सलाह दो। तो फिर विवाद हुआ, विवाद हुआ तो कोर्ट है, तो कोर्ट में आ गया केस उन्नीस सौ बयासी में।
फर्स्ट जजेज, ठीक है, प्रथम न्यायाधीश मामले, प्रथम न्यायाधीश मामला उन्नीस सौ बयासी में आया, जिसमें एक यक्ष प्रश्न था, यक्ष प्रश्न, और यक्ष प्रश्न का उत्तर मांगा। एक बात बताइए, जो हमारे जज हैं उनको नियुक्त करने में मुख्य न्यायाधीश की सलाह की आवश्यकता होती है, तो वह सलाह को मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य है या नहीं? तो उन्नीस सौ बयासी में ये कोर्ट में केस था और कोर्ट में ने हमारे supreme court ने फैसला किया कि नहीं, बाध्य नहीं है। क्या किया? बाध्य नहीं है। यानी सीजीआई के द्वारा दी गई सलाह कि इन जजों को नियुक्त किया जाए, राष्ट्रपति डिनाई कर सकता है, मना कर सकता है। पहली बात समझ में आएगी नहीं? अब इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? तो ओके, चलिए आगे चलते हैं। मैंने अभी आपको जल्दी याद रखना कि जो हमारा supreme court है वो अपने डिसीजन को, अपने निर्णय को दोबारा से भी जांच कर सकता है। आर्टिकल 137 मैंने अभी आपको बताया था, अपने निर्णय की जांच कर सकता है। तो आगे जाकर ये चीज आगे चलती रही और उन्नीस सौ तिरानवे में द्वितीय जज केस हुआ और उन्नीस सौ तिरानवे में ये हुआ और तिरानवे में supreme court अपने पहले कहे से पलट गया। supreme court ने जो डिसीजन दिया वो उन्नीस सौ बयासी में दिए गए डिसीजन से जस्ट अपोजिट था। उस समय कहा कि परामर्श को मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं है और दूसरे जज केस में क्या कहा, बाध्य है। supreme court के जज ने, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने अगर कोई परामर्श दिया है, किसी के नाम का परामर्श दिया है जज के रूप में, तो प्रेसिडेंट डिनाई नहीं कर सकता। चलिए बात समझ कि नहीं? हाँ बिल्कुल, उसमें उसमें मना कर दिया था उन्नीस सौ बयासी में। तो इसमें कहा था कि उसने कहा कि हाँ सीजेआई का परामर्श मानना आवश्यक है, 1993 में मानोगे, लेकिन ऐसा परामर्श दो अन्य जजों से परामर्श करके लिया गया हो, यानी अकेला जज अब परामर्श नहीं दे सकता। सीधी बात है, यहां पर क्या मतलब आगे निकला इसका, अकेला जज नए जजों की नियुक्ति के लिए परामर्श नहीं दे सकता। अगर वह परामर्श दे रहा है तो कम से कम दो अलग जज से पहले परामर्श करेगा और उसके बहुमत के परामर्श को हमारे प्रधान उसको राष्ट्रपति तक पहुंचाएगा।
बात समझ में आएगी नहीं? इस तरह से। तो यहाँ पर एक परामर्श के लिए तीन जज की बॉडी बन गई है। एक तो हो गया CJI, chief justice of India, दूसरे हो गए दो अदर supreme court के जज, इनसे मिलकर एक कलीग बने, उन्हीं से बना कॉलेजियम। इसी व्यवस्था को बेटा कॉलेजियम कहते हैं। तो कॉलेजियम, अब कॉलेजियम के नाम ले रहा हूँ मैं, अब कॉलेजियम अगर कोई परामर्श देता है, किसी जज का नाम की रिकमेंडेशन देता है, तो प्रेसिडेंट को उन्हें नियुक्त करना पड़ेगा। प्रेसिडेंट डिनाई नहीं कर सकता, नेवर डिनाई, अब नहीं कर सकता। ठीक है, बिल्कुल यहीं से कॉलेजियम शुरू हो गया है। कभी पूछ ले कि कॉलेजियम कहाँ से है, श्याम, श्याम चौधरी, तो यहीं से है। देखो यहाँ समझ लो, यही कॉलेजियम है। यहाँ पे मैं लिख भी दिया है, CJI would be senior most जज ऑफ, ठीक है, तो ये जो परामर्श करेगा वो दो मोस्ट सीनियर जज से भी परामर्श करेगा। चलिए ठीक है, ये सब चल रहा था। आगे चलकर एक और केस आया, थर्ड जजेस केस, क्योंकि जरूर थोड़ी कार्यपालिका से सारी चीजों को मानती रहे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में डिसीजन, न्यायाधीश स्थानांतरित मामले भी इसको कहते हैं, कल आपने भी बताया था, वो भी याद रखना। उन्नीस सौ अट्ठानवे में भी आया था, मैंने किताब में चेक किया था जेएन पांडे में, वो यही लिखा हुआ है। तो थर्ड जजेस केस उन्नीस सौ अट्ठानवे में आया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में यही यक्ष प्रश्न फिर दोबारा से पैदा हो गया, एक बोतल में से फिर जिन्न निकला। अब बताओ परामर्श मानोगे? आ गई कोर्ट में। फिर supreme court ने लताड़ा कि हाँ, परामर्श को मानने के लिए बाध्य है, राष्ट्रपति को परामर्श मानना पड़ेगा, लेकिन अब इसने कुछ इजाफा कर दिया। इन्होंने कहा कि पहले जो सीजेआई था उसको केवल दो सीनियर मोस्ट जज से सलाह करनी पड़ती थी, आज चार सीनियर मोस्ट जज से सलाह करनी पड़ेगी। तो अब जो डिसीजन दिया जाएगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अब जो परामर्श करेगा वो चार मोस्ट सीनियर जो जज होंगे उनका परामर्श, यानी पाँच लोग परामर्श करके कुछ नाम सजेस्ट करेंगे और नाम सजेस्ट करके देंगे प्रेसिडेंट को, और प्रेसिडेंट को उनको ही supreme court का जज बनाना होगा। ये आया 1998 में। मेरा समझ में आएगा नहीं? 1998 में। अब बताओ कौन ऐसा है जिसको ये कॉलेजियम व्यवस्था समझ में नहीं आई? यही बेटा कॉलेजियम व्यवस्था है कि नए जज की नियुक्ति के लिए जो एक कमेटी जो होती है, एक ग्रुप जो होता है, वह कुछ नामों को सजेस्ट करता है। उन नामों से जिनमें जैसे आप पाँच हैं तो पाँच में तीन अगर किसी के पक्ष में बहुमत का फैसला लिया जाता है तो फिर उन नामों को पहुँचाया जाता है प्रेसिडेंट के पास, यानी राष्ट्रपति के पास, और राष्ट्रपति फिर उनको नियुक्त करता है। यहाँ पर राष्ट्रपति अपनी खोपड़ी का इस्तेमाल नहीं करता, वैसे भी उसके पास खोपड़ी नहीं है। वास्तव में प्रेसिडेंट जो जिस खोपड़ी का इस्तेमाल करता है वो तो प्रधानमंत्री है ना, ये तो आप समझते होगे। चलिए, तो ये कॉलेजियम व्यवस्था है। अगर तुम आज की कॉलेजियम व्यवस्था देखना चाहते हो तो ये रेड कलर में कॉलेजियम व्यवस्था को देख सकते हो, यहाँ पे देख लो, ठीक है। मेंबर ऑफ कॉलेजियम इस टाइम पे कौन है, देखो सीजीआई है और चार जज हैं, यही तो ये कह रहा है उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इस समय, ठीक है, इस समय क्या स्थिति है, तो शरद अरविंद बोबड़े सीजीआई हैं, एनवी रामन्ना ये कौन है, जज हैं, ठीक है, रोहितन फली नरीमन, ठीक है, ये एक जज हैं कॉलेजियम में ये, उदय उमेश ललित ये हैं, और अजय मानिक राव खानविलकर ये हैं। अब बात समझ में आई कि नहीं? अब अगर कोई नया जज बनेगा, मान लो ये जो नए जज बने हैं, नेक्स्ट, वैसे भी मैं बता रहा हूं कि अगर राष्ट्रपति कहेगा कि ऐसा है कि हमें जज नियुक्त करने हैं, तो चलो आप परामर्श दो, तो इनके पास कुछ नाम होंगे, पहले से इनके पास नाम होंगे, फिर उन पर मान लो कि दस नाम इनके पास हुए, supreme court ने मांग, उसने प्रेसिडेंट ने मांगे केवल चार नाम, तो ये सब डिस्कस करेंगे और चार नामों को निकाल कर देंगे, ठीक है, यही परामर्श है। इसी कॉलेजियम व्यवस्था से हमारे supreme court में जज का निर्माण अभी तक हो रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं। इस व्यवस्था को, इस व्यवस्था में बेटा बड़ी लूप होल है, ठीक है सर, गिनी तो नहीं अस्सी या नब्बे पर, हाँ बिल्कुल इसी को बता रहा हूं। ये जो, ये बड़ी खतरनाक समस्या है और इस खतरनाक समस्या से हमारे supreme court को जूझना पड़ रहा है। ये कॉलेजियम व्यवस्था है, कॉलेजियम व्यवस्था में जज हैं। अब बेटा मुझे इस क्लास में ये शायद नहीं कहना चाहिए क्योंकि ये supreme court की बात है, लेकिन फिर भी वे ध्यान रखें कि लगभग लगभग 200-300 परिवारों का प्रभुत्व है हमारे न्यायपालिका पर। तो अयोग्य जजों की भी भर्ती हो जाती है अगर कॉलेजियम व्यवस्था ये स्थापित रहेगी। तो अगर इनका कोई जान पहचान के वाला होगा, ऐसा तो नहीं है कि पांचों के जान पहचान वाला कोई व्यक्ति ना हो, तो पांचों के जान पहचान का कोई व्यक्ति होता है उसे ही यह मुख्य, उसे ही यह जज के लिए नाम रिकमेंड कर देते हैं। हो सकता है दामाद हो, ठीक है, तो वो कहते हैं भैया इस बार मेरे दामाद को कर दो, इस बार उसके दामाद को कर दो, इस बार मेरे चाचा के लड़के को कर दो, उस बार मे, फिर मेरे चाचा के लड़के करना। आज भी 200 से लेकर 300 परिवार के बीच में ही ये सब कुछ झूलता रहता है, वहीं से जज बनते हैं हर बार। तो इसमें बड़ा पोल है और यहाँ पर हमारे जो अन्य जो भारतवासी हैं वह इससे वंचित रह रहे हैं। तो इस वंचना को दूर करने के लिए हमारे तत्कालीन जो इस समय पर भी हैं, जो नरेंद्र मोदी ने 2014 में एक अमेंडमेंट किया था। कौन सा किया था? 99th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया था। अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया, ठीक है, 2014 में क्या कहा कि ऐसा है जज की जो नियुक्ति होगी अब कॉलेजियम द्वारा तो नहीं होगी, अब जज की नियुक्ति के लिए पूरा पूरा एक आयोग बनाया जाएगा। तो जज जज को नियुक्त करने का एक आयोग बनाया गया, राष्ट्रीय आयोग, राष्ट्रीय जज नियुक्ति आयोग, ये बनाया गया निन्यानवे संविधान संशोधन के द्वारा। अब वो रिकमेंडेशन देगा, पहले केवल जज ही जज देते थे, अब जो न्यायिक जो आयोग बनेगा उसमें तो बेटा कार्यपालिका के भी सदस्य थे और भी अन्य सदस्य थे, गृह मंत्री भी थे, प्रधानमंत्री भी थे, ये बन गया, ठीक है। लेकिन अब इस निन्यानवेवें संविधान संशोधन को चुनौती दी गई कोर्ट में, और इसी को कहा जाता है फोर्थ जज केस 2015। 2015 में चुनौती दी गई इसको कि ये क्या है, हमारे आर्टिकल 50 न्यायपालिका और कार्यपालिका के पृथक्करण के खिलाफ है। पहली बात तो चलो वो तो डीपीएसपी है। उन्होंने आगे एक और कहा कि न्यायपालिका और कार्यपालिका का बिलगाव यानी दोनों का एक दूसरे से स्वतंत्रता, न्यायपालिका और कार्यपालिका एक दूसरे से स्वतंत्र रहें, यह हमारे संविधान का आधारभूत ढांचा है। The basic structure of Indian constitution, the separation of judiciary and execution. तो बात याद रखना, ठीक है नहीं। उन्होंने कहा कि ये जो 99th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, it is violate the freedom of judiciary. ये क्या करता है, हमारी न्यायपालिका की जो स्वतंत्रता पर आघात करता है, जो कि एक बेसिक स्ट्रक्चर है, और बेसिक स्ट्रक्चर यानी आधारभूत ढांचे के आधार पर हम इस निन्यानवेवें संविधान संशोधन को वॉइड, नल एंड वॉइड करते हैं। नल एंड वॉइड का मतलब होता है जिसका कभी प्रभाव ही न हुआ हो, ठीक है, नल एंड वॉइड। तो इसको निन्यानवेवें संविधान संशोधन को 2015 में नल एंड वॉइड कर दिया गया। इसके लिए जो नेशनल जज नियुक्ति आयोग बना था, नेशनल जज नियुक्ति जो आयोग बना था, उसको वो भी क्या कर दिया, समाप्त कर दिया गया। फिर दोबारा से जज की नियुक्ति अब तक कॉलेजियम व्यवस्था से हो रही थी और फिर दोबारा से कॉलेजियम व्यवस्था से ही होने लगी। हो गया क्लियर? अब यहाँ पे किसी को क्लियर न हुआ हो तो मुझे बता दो, जब तक मैं आगे चलता हूं। चलिए बेटा, अब supreme court के जज की थोड़ी सी योग्यता जान लेते हैं। हाँ, मैं थोड़ा सा और बता दूं, यहाँ पे थोड़ा रह गया है। सीजीआई, सीजीआई की बात होते हो रही थी ना कि सीजीआई कौन नियुक्त होगा, सीजीआई कौन नियुक्त होगा, वो भी याद रखना। जो सीजीआई जो नियुक्त है वो उन्नीस सौ तिरानवे के बाद, ये यानी इस तिरानवे के बाद ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये भी कह दिया इसमें कि सीनियर मोस्ट जो जज होगा वही सीजीआई बनेगा, ठीक है। आर्टिकल तेरह बेटा, ये मैं फंडामेंटल राइट पढ़ा तो चुका हूं पूरा। आर्टिकल तेरह ये कहता है कि संसद कोई भी ऐसा कानून, नियम, कानून, रूढ़ी या कोई भी ऐसी चीज, नियम पर नियम नहीं बनाएगा जो हमारे मूल अधिकारों को छीनता हो या न्यून करता हो। वो है इसमें, और क्या पूछना चाह रहे हो? वैसे मूल अधिकारों की क्लास है, आप पिछली इसको क्लास को ले सकते हो, ठीक है। चलिए बेटा अब चलते हैं हम आगे। तो अगर कोई आपसे पूछ ले कि मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, तो बेटा राष्ट्रपति करता है, रट लो, राष्ट्रपति करेगा, ठीक है। इसके लिए अब ये किससे सलाह लेगा? ये किसी से सलाह नहीं लेता है। एक नियम है 1993 में ये नियम आया कि जो सीनियर मोस्ट जज होगा, सीनियर मोस्ट ये मत सोचो आयु के हिसाब से एज होगी, ठीक है, जो supreme court में कितने दिनों तक वो उसने जज रहा है, सीनियर मोस्ट, उसके हिसाब से उसी को जज बनाया जाएगा, ठीक है। काफी पहले ही बना दिया जाता है, एक दो महीने पहले ही बना दिया जाता है कि अब ये जज होगा जब ये रिटायरमेंट का टाइम आता है। तो चलिए, एलिजिबिलिटी ऑफ जज ऑफ supreme court, supreme court के जज की योग्यता क्या होनी चाहिए। अब एरे गहरे नत्तू खैरा को तो हम supreme court का जज नहीं बना देंगे, ठीक है। अब ये ऐसा भी नहीं कि अंगूठा टेक को बना दें, क्योंकि बेटा यहाँ पर संविधान का निर्वचन करना है। अब संविधान का निर्वचन ये नेता तो कर नहीं पाएँगे, वरना supreme court के जज के लिए भी क्या होता बेटा, इलेक्शन होता। और सोचो <coughs> supreme court के जज के लिए इलेक्शन होता तो क्या होता, वोट डाले जाते और तुम्हारे लालू प्रसाद यादव, मुलायम सिंह यादव, नरेंद्र मोदी, अमित शाह जैसे अयोग्य व्यक्ति भी क्या हो जाते। मैं इनको अयोग्य क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इन्हें संविधान के निर्वचन के बारे में थोड़ी पता है, संविधान की व्याख्या के बारे में थोड़ी पता है, ये कोई वकील थोड़ी रहे हैं, उन्होंने किसी ये संविधान के बारे में कब आपको पता चलेगा, जब आप इन नियम और कानूनों से दो चार रहोगे, रोजाना वहीं पर रहोगे जहां पर कानून की ही बात होती है। तो supreme court के लिए निर्वाचन नहीं रखा गया। उन्होंने कहा कि ऐसा है, ये तो नियुक्त होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत होशियार होना चाहिए, सबसे ज्यादा होशियार हमारे तीनों जो स्तंभ हैं उसमें यही होता है। पहला याद रखो, ये क्या होना चाहिए, सिटीजन ऑफ इंडिया हो, ये तो बात याद रखना। लेकिन कैसा सिटीजन हो, जिसकी उम्र पैंसठ वर्ष से कम हो, ऐसा सिटीजन होना चाहिए। भारत का नागरिक हो लेकिन उम्र पैंसठ वर्ष से कम हो। अब बेटा ये तीन योग्यता और दे रखी है, तीन योग्यताएं ये और दे रखी हैं, इन तीनों में से कोई एक योग्यता उसके अंदर होनी चाहिए। अब ये मत सोचना सर कल भी तो यही, हाँ बिल्कुल यही पढ़ाया था, हाँ, लेकिन जनरली क्या है कि कल साढ़े नौ बजे से जो क्लास हुई थी बहुत सारे स्टूडेंट नहीं आ पाए थे, और मुझे पता है मैं जो क्लास लेता हूँ स्टूडेंट के लिए लेता हूँ, <laughs> है कि नहीं, क्योंकि वो नहीं आ पाए थे तो मैं सोच रहा था कि उनकी उनका टाइम ना खराब हो तो वो भी कुछ चीज सीख लें, इसलिए मैं दोबारा से revise करवा दे रहा हूँ, revise भी करवा दे रहा हूँ। और आपने देखा होगा कल मैंने पढ़ाया था, आज का पढ़ाया था, थोड़ा सा अंतर तो दिखाई दे रहा होगा आपको, और हमेशा अंतर दिखाई देगा, आगे कभी पढ़ाऊंगा तो और अंतर दिखाई देगा।
अब तीन इन योग्यताओं में से एक योग्यता होनी चाहिए, अ जज ऑफ वन हाई कोर्ट और मोर देन। चलिए मैं सिंपल रूप से बता देता हूं, क्या बता रहे हैं, वो पांच साल तक हाई कोर्ट में जज रहा हो, ठीक है। चलिए दस साल तक हाई कोर्ट में वह वकालत उसने किए हो, ठीक है। और उसके बाद क्या हो कि प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति की नजर में एक विधि विशेषज्ञ हो, एक विधिज्ञ होना चाहिए। विधिज्ञ मतलब कानून का जानकार होना चाहिए, ठीक है, ये याद रखना। इन तीनों में से एक चीज होनी चाहिए, या तो वो क्या हो, हाई कोर्ट में पांच साल तक जज रहा हो, ठीक है, या क्या हो, हाई कोर्ट में दस वर्ष तक वह वकील रहा हो। मेरा supreme court का नाम नहीं है यहाँ पे, याद रखना, supreme court में दस साल तक वकील रहा हो ऐसा कहीं नहीं दे रखा है, याद रखना, ठीक है। और एक विधिज्ञ विशेषज्ञ होना चाहिए, लॉ उस पर बहुत अच्छी तरह से आनी चाहिए, और वह विधि विशेषज्ञ हो किसके ओपिनियन में, प्रेसिडेंट के। तो आज भी प्रेसिडेंट को थोड़ा सा तो अधिकार मिला ही हुआ है, तो अगर वह प्रेसिडेंट अपने किसी अधिकार के व्यक्ति को जज बनाना चाहे तो एक मामले में बना सकता है कि भैया मैं इसको क्या मानता हूं, विधि विशेषज्ञ मानता हूं, तो इसको मैं जज बना सकता हूं, ठीक है। इसी के अंतर्गत ही बहुत सारे हमारे यहाँ पर ये जज केस हुए हैं ना, वो इसी बात पे हुए हैं कि जैसे किसी प्रेसिडेंट को लगा, प्रेसिडेंट का मतलब होता है वैसे प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री लगा कि ये बड़ा अच्छा ज्यूरिस्ट है, चलो इसको ही नियुक्त कर दो, ठीक है। चलिए खैर इसको और ज्यादा हम नहीं चर्चा करेंगे, आगे आ जाते हैं। टेन्योर ऑफ जज, जज का कार्यकाल कितना होता है, तो मैं आपको बता दूं ईयर के हिसाब से नहीं देखेंगे, आयु के हिसाब से देखते हैं जज के कार्यकाल को। न्यूनतम एज नहीं है, पहली बात तो याद रखना, जज होने के लिए कोई मिनिमम एज नहीं दे रखी है, तो सरकारी वकील हो या प्राइवेट, हाँ कोई भी हो, यहाँ पे नहीं लिखा है ना मैंने गवर्नमेंट और वो, इसका मतलब कोई भी होना चाहिए, ठीक है। तो हम कानून में किसी प्रकार का फेरबदल नहीं कर सकते। चलिए बेटा, तो जज बनने के लिए मिनिमम आयु नहीं होनी चाहिए। जैसे अगर हम एमपी बनना चाहते हैं तो 25 वर्ष उम्र होनी चाहिए, एमपी जो राज्यसभा का बनने चाहते हैं तो 30 होनी चाहिए, राष्ट्रपति बनने चाहते हैं तो 35 वर्ष होनी चाहिए, उपराष्ट्रपति बनने चाहते हैं तो 35 होना चाहिए, न्यूनतम है ये। अगर हम प्रधान बनना चाहते हैं तो 21 वर्ष होनी चाहिए। लेकिन जज बनने के लिए supreme court के जज बनने तक, हाँ आज साढ़े दस बजे तक क्लास होगी, और हाँ मैं कल से एक काम और करूंगा, इस क्लास को हो सकता है कि साढ़े आठ बजे से कर दूं, तो साढ़े आठ बजे से लेकर मैं साढ़े दस बजे तक क्लास लिया करूंगा। तो कोशिश करूंगा, क्योंकि बेटा टाइम आता जा रहा है आपके एग्जाम का, और अभी सिलेबस में केवल यही चल रहा है, तो अगर ये चलता रहेगा तो फिर पूरा पूरा तो पॉलिटी खत्म हो पाएगी तुम्हारे एग्जाम तक, तो कुछ और भी मुझे कराना है। तो कल से हो सकता है साढ़े आठ बजे से क्लास शुरू हो, तो बेटा साढ़े आठ बजे आ जाना, और एक दो दिन में तुम्हारा आईपीएल भी खत्म हो जाएगा, तो बाकी स्टूडेंट भी आ जाया करेंगे, मुझे लग रहा है, ठीक है, ओके। तो टेन और इसका समझिए मिनिमम एज है नहीं, अब मिनिमम एज नहीं है तो इसकी जो मैक्सिमम एज तो है पैंसठ वर्ष तक।
जैसे ही वो पैंसठ वर्ष की आयु को प्राप्त करेगा, वो अपने आप supreme court से मैंडेटरी उसको हटा दिया जाएगा, अनिवार्य रूप से उनको उनको रिमूव कर दिया जाएगा। अगर ये जज किसी को रेजिग्नेशन देना चाहते हैं, त्यागपत्र देना चाहते हैं, तो वो राष्ट्रपति को देंगे। यहाँ भी रट लो, राष्ट्रपति को त्यागपत्र देते हैं। ठीक, चलिए अब तो ऐसे ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं। रिमूव्ड बाय प्रेसिडेंट, और इनको प्रेसिडेंट इस तो क्या कर सकते हैं, रिमूव्ड भी कर सकते हैं अगर संसद इस बात का रिकमेंडेशन दे। अगर संसद कहे और संसद एक कोई रेजोल्यूशन पास कर दे, प्रस्ताव पास कर दे, ठीक है, और प्रस्ताव पास करने के बाद वह रिकमेंडेशन किसके पास आएँगी, प्रेसिडेंट के पास, और प्रेसिडेंट फिर इन राष्ट्रपति इसको क्या कहते हैं, जज को हटा सकता है। हाँ, ये जो क्लास है वो जनरली मैं मैं क्या है इसको मोटा मोटा revise करवा रहा हूँ बेटा। अब तो तुम तो क्लास ले रहे हो इसलिए मैं बता रहा हूँ। इस क्लास को मैं जनरली क्या करवा रहा हूँ कि मैं revise करवा रहा हूँ जो आपकी पॉलिटी की और क्लास होगी, लेकिन मैं अभी थोड़ा सा और डेप्थ में चला जाता हूँ, और डेप्थ में चल जाने के पीछे रीजन है कि रुका नहीं जाता, इतनी चीजें अगर पता होती हैं तो। लेकिन ये खूब डेप्थ में, इससे बाहर तो तुम्हारा पीसीएस में भी क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है, इतनी डेप्थ में क्लास है। और इससे भी ज़्यादा डेप्थ में क्लास बहुत जल्दी आपके लिए मैं लेके आऊँगा। वो क्लास पीसीएस, आईएएस, सीडीएस और एनडीए के लिए होगी। वो क्लास की घोषणा मैं बहुत जल्दी ही करूँगा, ठीक है। और इसके लिए मैं अलग से एक टेलीग्राम ग्रुप भी बनाऊँगा आपके लिए, जिसमें आपको पीडीएफ वगैरह सारी चीज़ें मिलेंगी। तो वो भी हम बहुत जल्दी काम करने वाले हैं। और सारे आपको वीडियो, सारे वीडियो मैं आप उसमें प्रोवाइड कराऊँगा। हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे आपको, कुछ पीडीएफ भी मिलेगी आपको, ये सारे कुछ मिलेगा, ठीक है, ओके। चलिए बेटा, ओथ अगर इसको शपथ, तो शपथ कौन दिलवाता है इसे, प्रेसिडेंट दिलवाता है। और इसकी सैलरी कितनी है याद रखो, जो जज की सैलरी है ढाई लाख है, और जो मुख्य न्यायाधीश की जो सैलरी है वो कितनी है, दो लाख अस्सी हजार है। अब आप कहोगे सर मुख्य न्यायाधीश को क्यों सैलरी ज्यादा दी जाती है, क्योंकि वो थोड़ा प्रशासनिक कार्य भी करता है, ठीक है नहीं। जो अन्य जज हैं वो केवल न्यायिक कार्य करते हैं, और जो सीजेआई होता है वो न्यायिक कार्य के जगह प्रशासनिक कार्य भी करता है। supreme court में स्टाफ वगैरह की नियुक्ति भी यही करता है, तो इसे एक्स्ट्रा काम करता है, और बेटा एक्स्ट्रा काम करता है तो एक्स्ट्रा उसे पैसा बनता है, इसका इतना तो बनता है। चलिए बेटा अब आगे चलते हैं। सो इसके जज को हटाते हैं, ठीक है। अब हटाने से पहले याद रखें कि चाहे supreme court का जज हो या हाई कोर्ट का जज हो, उसे हटाने की प्रक्रिया सेम है। पहली बात तो एक बात तो मैं आपको बता दूं, ये बड़ी आश्चर्य की बात है कि हमारे supreme court, हमारे संविधान में जज को हटाने की प्रक्रिया निहित नहीं, ठीक है।
ये विशेष बहुमत से होगा। उपस्थित और मत देने वालों के दो तिहाई बहुमत, उपस्थित और मत देने वालों का दो तिहाई, जितने आए हैं, जितने मत देने वाले हैं उनका दो तिहाई। अगर कुछ लोग उसमें मत नहीं भी डालते हैं ना, उनको भी काउंट किया जाता है। आए हैं और आने के साथ साथ दो तिहाई, तो बहुत सारे लोग हैं वो मतदान की प्रक्रिया से अपने आप को अलग कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको विशेष बहुमत कहते हैं, उपस्थित और मत देने वाले। केवल और केवल दो तिहाई बहुमत से नहीं हटेगा वो, अब मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो इसके हटाने की प्रक्रिया नहीं है, केवल 124 में छोटी सी बात कह दी गई है। क्या कही है? उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश को उसके पद से तब तक नहीं हटाया जाएगा जब तक कि साबित कदाचार और असमर्थता के आधार पर उसे हटाए जाने के लिए संसद के प्रत्येक सदन द्वारा अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा समर्पित, समर्थित, समाधित न हो। राष्ट्रपति के समक्ष उसी सत्र में रखे जाने पर राष्ट्रपति ने आदेश न दिए हों। मैं थोड़ा सा इसको सिंपल रूप से मैं आपको समझा रहा हूं। ये क्या कहना चाहता है आर्टिकल 124? ये कहना चाहता है कि न्यायाधीश को केवल दो ही आधार पर हटाया जाएगा। समझ में आएगा नहीं? जैसे मैं अपने आप को थोड़ा सा बेटा हटा लेता हूं क्योंकि नीचे आपको दिखाई नहीं देगा, कुछ देर के लिए हटा लेता हूं और जब तुम दोबारा आ जाओ तो मुझे बता देना कि, कि सर दोबारा आ जाओ, ठीक है। मैं यहाँ पे थोड़ी देर के लिए अपने आप को गायब कर लेता हूं समझाने के लिए, क्योंकि इधर जगह रहे, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे थोड़ा सा समझ लो, अच्छे से समझना। देखो क्या है कि न्यायाधीश को हटाने के दो आधार हैं। राष्ट्रपति को हटाने का एक ही आधार था, संविधान का उल्लंघन, लेकिन इसके दो आधार हैं। एक है साबित कदाचार, अगर उस पर भ्रष्टाचार का कोई आरोप साबित हो गया हो। दूसरा इनकैपेबिलिटी, अब वह या तो सुनता कम हो या उसके दिमाग में कोई खराबी हो आ जाए या विकृतचित्त हो जाए या पागल हो जाए या कोमा में चला जाए, तो असमर्थता। तो जज को दो आधारों पर हटाया जाता है, साबित कदाचार, अगर उस पर कोई भ्रष्टाचार साबित हो जाए, यहां पे ऐसा नहीं भ्रष्टाचार का आरोप नहीं दे रखा है, साबित कदाचार। अब साबित कदाचार कौन करेगा मैं आगे बताऊंगा। पहले इस पर जो महाभियोग जैसी जो प्रक्रिया जो आती है, पहले प्रूव करवाया जाता है कि वास्तव में इसने भ्रष्टाचार किया है। जब ये प्रूव हो जाता है इसने भ्रष्टाचार किया है, तभी ये जज को हटाने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। तो दो आधारों पर हटाया जाता है। तो मैं यहाँ पर दूसरा पेन से इस्तेमाल कर दे रहा हूं, अगर ये बड़ा हो तो आप रट लो इस वाली चीज को, ये जो आपको दिखाई दे रही है, साबित कदाचार और असमर्थता, ठीक है। supreme court और हाई कोर्ट के जज को केवल दो ही आधारों पर हटाया जाएगा, साबित कदाचार और असमर्थता, ठीक है। पहली तो ये बात याद रखो। इसके बाद क्या है, कुल इनको हटाने के लिए देखो समझना, कुल सदस्य संख्या का बहुमत।
सदस्य संख्या कितनी है हमारे यहाँ पर? 545। 545 का बहुमत मतलब 273। केवल इतने नहीं, ये तो कह रहा है कि कुल सदस्य संख्या का बहुमत और इसके अलावा तथा उपस्थित और मत देने वालों का कम से कम दो तिहाई। दो तिहाई से काम नहीं चलेगा। जैसे अब इसको मैं थोड़ा सा और अच्छी तरह से यहाँ पे बता दे रहा हूँ, यहाँ पे जगह है। जैसे समझना, हमारे यहाँ पर 545 लोकसभा के सदस्य हैं। अब यहाँ पर देखना, इसने क्या कहा, सबसे पहले क्या है, बहुमत। कुल जितने भी सदस्य हैं उनका बहुमत, तो बहुमत कितना हो गया, 273। 545 का आधा कर देंगे, उसमें एक जोड़ देंगे, 273 होगा। फिर यह कह रहा है उपस्थित और मत देने वाले, उपस्थित और मत देने वाले इनका दो तिहाई। ठीक है, दो चीज समझना अच्छे से। अब क्या हुआ, एक दिन केवल 300 आए, लोकसभा में कितने आए, 300 लोग आए। अब 300 लोगों ने दो तिहाई ने मत दिया, दो तिहाई ने वोट दे दिया। अब दो तिहाई 300 का कितना होगा बेटा, केवल और केवल कितना होगा, 200। 200 ही तो होगा। लेकिन देखो ये क्या 200 इस वाली कंडीशन को पूरा कर रहा है? नहीं कर रहा ना, क्योंकि साथ साथ वो ये भी कह रहा है कि कुल सदस्य संख्या का बहुमत भी होना चाहिए। तो दो तिहाई बहुमत, दो तिहाई उसको वोट पड़ गए उस प्रस्ताव पर, लेकिन फिर भी वह प्रस्ताव पास नहीं होगा, क्योंकि ये केवल एक ही जो कंडीशन को पास करता है, दूसरी कंडीशन को प्रूव नहीं कर रहा है। मेरा बहुत पते की बात बता रहा हूँ, अच्छे अच्छे टीचर भी इन चीजों को नहीं बताते हैं, समझ लो अच्छे से, ठीक है। और ये मत सोचो कि आ, मैं इसको जो पढ़ा रहा हूँ, ये मत सोचो कि कोई वनडे एग्जाम की तरह पढ़ा रहा हूँ। अब आपको पता भी चल रहा होगा, पढ़ते पढ़ते आपको खुद पता चल जाता है, कुछ भी नहीं छोड़ रहा हूँ मैं, ठीक है, जो भी टॉपिक करा रहा हूँ। अब देखो, इसने एक चीज तो प्राप्त कर ली कि सदन में उपस्थित और मत देने वालों का दो तिहाई, लेकिन इसके साथ साथ ये भी होना चाहिए जितने भी सदस्य हैं उसका बहुमत, ठीक है नहीं, कुल सदस्य संख्या का जो बहुमत यानी 273 जरूर होनी चाहिए। अगले दिन बेटा 400 आए, अब क्या करोगे, 400 ने भी दो तिहाई ने वोट दिया तो काट लो, कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन, और तीन त्रिका तीन एकम तीन हो गया, और एक बचा तीन त्रिका नौ, तीन त्रिका नौ, तो दो तिया छह, दो तिया छह और दो एकम दो। तो देखो बेटा अब भी 400 आए उपस्थित और मत देने वाले, 400 आए उपस्थित हुए, उन्होंने मत दिया, दो तिहाई ने मत दिया, लेकिन वो मत देखो कितने हैं, दो सौ छियासठ। एक और शर्त क्या चाहिए, इनको 273 भी होना चाहिए।
बात समझ आएगी नहीं? चलिए आगे जाकर क्या आए, एक बार आए 500, इसलिए तो टिपिकल है ये। नीचे दिखाई देगा कि नहीं? नहीं दिखाई देगा, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। अगले दिन आए बेटा 500, तो अब देख लो 500 को 500 ने दो, दो तिहाई ने वोट दिया, ठीक है। या मैं 500 नहीं, यहाँ पे एक चीज एक डिजिट ले ले रहा हूँ, साढ़े चार सौ, आराम से कट जाएगा, ठीक है, <laughs> दो तिहाई। अब देखो यहाँ पे देख लो कितना कट जाएगा, पंद्रह, डेढ़ सौ, और डेढ़ सौ दूनी तीन सौ। देखो अब 300 ने ये वाली शर्त भी पूरी कर ली है? <laughs> सर अब तो आपने मैथ भी सीख लिया, मैं तो बेटा बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, ठीक है। तो तीन सौ, तीन सौ क्या होगा, दो सौ तिहत्तर हो गया कि नहीं? अब देख लो यहाँ पर 300 बेटा, अब दोनों कंडीशन पूरी हो रही है, उपस्थित और मत देने वालों का दो तिहाई, साथ ही जितने भी वहाँ पर यानी मौजूद सदन है, सदन में जितने भी सदस्य हैं उनका बहुमत, दोनों हो गया। इस वाली कंडीशन को ही बेटा जो एक दिन कोई पूछ रहा था, इसी को विशेष बहुमत कहते हैं, स्पेशल मेजॉरिटी, समझ आएगा नहीं? इसी को स्पेशल मेजॉरिटी कहते हैं। ये अपने आप में काफी टिपिकल प्रक्रिया है, ठीक है, क्योंकि इतने होना बहुत काफी टिपिकल होता है, क्योंकि 545 से 545 तो आते नहीं है। अब बेटा 545 भी आ जाएँ, अब सोचो 545 भी आ जाएँ तो क्या 545 में जो प्रस्ताव लाया होगा तो सरकारी तो लेके आएगी, तो सरकार के पास कितने होंगे, 273 होंगे, ठीक है नहीं? अब 273 होंगे तो अगर 545 आ गए तो फिर 545 का दो तिहाई भी तो होना चाहिए संग संग, तो 545 का भी दो तिहाई तो सारे सरकार के पास नहीं होगा। यही रीजन है कि राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया में भी स्पेशल बहुमत होता है, न्यायाधीश को हटाने में भी स्पेशल बहुमत होता है। तो मुख्य रूप से ये कभी भी अगर ये उसमें आएगा, सारे ये नेता एक साथ तो मिलते नहीं है, तो किस कोई भी ये पास नहीं करा सकती, सरकार केवल अपने दम पर पास नहीं करा सकती, ठीक है। अब बताओ किसी को विशेष बहुमत समझ में ना आया हो तो बताओ। तो अब समझ में आ गया, जज को हट, जज को हटाया जाता है दो आधारों पर, साबित कदाचार और असमर्थता के आधार पर, ठीक है। साथ ही जो प्रस्ताव जो होता है, याद रखना अभी मैं केवल संविधान ने जो दे रखा है उसकी बता रहा हूँ। साथ ही जो प्रस्ताव है उसको हटाने का जो प्रस्ताव है वो विशेष बहुमत से पास होना चाहिए। विशेष बहुमत का मतलब क्या होता है कि कुल सदन संख्या का बहुमत तथा उपस्थित और मत देने वालों का दो तिहाई, जो कि मैंने अभी आपको बताई।
एक और चीज़ होनी चाहिए, ये जो पूरा जो प्रस्ताव है एक ही सत्र में रखा जाना चाहिए, या तो मानसून सत्र में रखा जाए, ग्रीष्म सत्र में रखा जाए या शीत सत्र में रखा जाए, सत्र में अलग नहीं होना चाहिए, एक ही सत्र होना चाहिए बेटा। बात समझ आएगा नहीं? समझ में आएगा नहीं? मानसून सत्र तो मगर सत्र की, सत्र को राष्ट्रपति ने समाप्त कर दिया, सत्रावसान कर दिया, ठीक है, सत्र को अगर समाप्त कर दिया तो यह प्रस्ताव भी अपने आप को डिसॉल्व हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो ये सारी प्रक्रिया एक ही सत्र में होनी चाहिए, ठीक है। ओके, चलें आगे। अरे बिल्कुल बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया सर, अच्छा समझ में आ गया तो अच्छी बात है। तो <laughs> ओके, अब देखो आगे की जो प्रक्रिया, बस सुप्रीम जो हमारा संविधान तो यहीं रुक गया, लेकिन सारी प्रक्रिया थोड़ी दे रखी है इसने कि प्रस्ताव कैसे आएगा, कैसे पास होगा, कैसे आगे बढ़ेगा, लोकसभा राज्यसभा अगर कुछ करेंगी तो क्या होगा आगे। तो इसके लिए न्यायाधीश <coughs> जाँच अधिनियम आया था उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है। न्यायाधीश को हटाने के लिए न्यायाधीश जो जज इंक्वायरी एक्ट आया था उन्नीस सौ अड़सठ में आया था, 1968 में, और 1968 में जज को हटाने की पूरी प्रक्रिया दे रखी है अच्छे से। अब ये यहाँ पे जो रेड कलर से जो मैं बता रहा हूं ये हमारे संविधान में नहीं है, ये <clears throat> हमारे जज को हटाने का जो एक्ट आया है उन्नीस सौ अड़सठ के अंतर्गत है, ठीक है। ये supreme court के अंतर्गत नहीं, हमारे संविधान के अंतर्गत नहीं है। ये वाली बात अपने दिमाग में अच्छे से बिठा लेना। उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया शुरू करने के लिए जो प्रस्ताव है, मैं यहाँ पे ब्लैक कलर में ले लेता हूं जिससे आपको समझ में आ जाए, ये प्रस्ताव है। लोकसभा में अगर ये प्रस्ताव आएगा तो 100 सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए बेटा, आप समझ लो। और अगर राज्यसभा में आ रहा है तो 50 सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए। बात समझ आएगी नहीं? ठीक है, जैसे <laughs> एक प्रस्ताव आ रहा है, ठीक है, प्रस्ताव, तो प्रस्ताव कैसे आगे बढ़ेगा? तो अगर लोकसभा में आ रहा है, लोकसभा हमारे, हम तो जी किसी जज को हटाना चाहते हैं, ठीक है, हम जज को हटाना चाहते हैं, पहुँच गया, तो ऐसे नहीं पहुँच सकते हटाने के प्रस्ताव के लिए। अगर पहले तो याद रखो, न्यायाधीश को हटाने का जो प्रस्ताव है वह किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, लोकसभा में भी किया जा सकता है और राज्यसभा में भी किया जा सकता है। लेकिन अगर लोकसभा में किया जाएगा तो 100 सदस्यों का हस्ताक्षर होना चाहिए कम से कम, ज्यादा कितने भी हो। और अगर राज्यसभा में किया जाएगा तो 50 सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए, उससे ज्यादा कितने भी हो सकते हैं, कम से कम 50 होने चाहिए, ठीक है। और यह प्रस्ताव अगर लोकसभा में आएगा तो लोकसभा अध्यक्ष के पास जाएगा, राज्यसभा में आएगा तो राज्यसभा के सभापति को के पास जाएगा, ठीक है।
<laughs> अब देखो, इसके बाद है उस प्रस्ताव को लोकसभा का अध्यक्ष या राज्यसभा के सभापति को भी अधिकार है उस प्रस्ताव को स्वीकार करें या न करें। ऐसा नहीं है कि दे दिया करना पड़ेगा, विवेक की शक्ति है लोकसभा अध्यक्ष के पास, उस प्रस्ताव को स्वीकार करें तो ठीक है, अगर उन्होंने अस्वीकार कर दिया तो वहीं से यह न्यायाधीशों को हटाने वाली प्रक्रिया का दी एंड हो जाएगा। बात समझ में आएगी? ठीक है, कोई भी कंडीशन अगर पूरी नहीं होती है तो हटा जाएगा। सौ सदस्य नहीं है तो भी हो जाएगा, पचास सदस्य नहीं है तो भी हो जाएगा, अगर इस प्रस्ताव को लोकसभा का अध्यक्ष स्वीकार नहीं करता तो भी हो जाएगा, राज्यसभा का सभापति स्वीकार नहीं करता तो भी हो जाएगा। तो प्रस्ताव मिल गया तो क्या काम शुरू हो जाएगा? नहीं होगा। ये क्या करेंगे, एक बेटा जाँच समिति बनाएँगे। मैंने क्या बताया था, साबित कदाचार। <clears throat> ये जो समिति है ये देखेगी कि भ्रष्टाचार के मामले की जाँच करेगी, जो उस पर भ्रष्टाचार का मामला लगाया गया है उसकी जाँच करेगी, उसकी इनकैपेबिलिटी, असमर्थता की जाँच करेगी। इस जाँच कमेटी का ये काम है। शुरुआत में जाँच कमेटी आ जाती है, इसलिए मैंने बताया साबित कदाचार पर, यानी जो भ्रष्टाचार साबित हो गया हो, साबित करने का काम कौन करेगी? जाँच समिति करेगी। बात समझ आएगा नहीं? अब इस जाँच समिति में कौन होगा? मैं तो होऊँगा नहीं, ना तुम होगे, बड़े बड़े आदमी होंगे, तो उच्चतम न्यायालय का कोई न्यायाधीश होगा, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होगा और कोई विधिवेत्ता होगा। ये तीन हो सकते हैं। एक supreme court से होगा, एक हाई कोर्ट से होगा और एक कोई ज्यूरिस्ट होगा। <laughs> ऐसे हो सकते हैं। एक supreme court से हो गया, एक हाई कोर्ट से हो गया, एक कोई विधिवेत्ता हो गया। अब क्या होगा, <coughs> ये जो आरोप जज के ऊपर लगाए गए हैं उनकी करेगी जाँच, और जाँच जब की जाती है तो उस जज को मौका दिया जाता है, भैया जवाब दो, या तो खुद जवाब दो या अपने किसी वकील को भेज दो। समझ कि नहीं? साथ ही साथ ये जो समिति है इसको पूरा न्यायपालिका जैसे अधिकार मिले होते हैं, तो ये जो भी गवाह है, जो गवाही दे रहा है उसका परीक्षण भी कर सकती है। अगर गवाह, गवाह जैसे परीक्षण है उसे काउंटर प्रश्न भी पूछ सकती है कि तू झूठ बोल रहा है, सही बोल रहा है, ये परीक्षण वो कर सकती है। ठीक है। और अगर जाँच समिति क्या करती है, जाँच समिति ये सिद्ध कर दे कि हाँ ये आरोप सही है, जज के ऊपर लगाए गए आरोप क्या है, सही हैं। ठीक है, तब यह प्रस्ताव आगे बढ़ता है। अगर ये कमेटी ये कह दे नहीं, ये जो लगाए गए, जो इसके ऊपर जो आरोप लगाए हैं ये सही नहीं है, तो, तो भी यह प्रक्रिया यहीं रुक जाएगी। <laughs> अब बात समझ में आएगी नहीं? कितनी लंबी प्रक्रिया, कितनी दुरूह और कितनी खतरनाक प्रक्रिया है ये। जाँच समिति के हाथ में होता है। जाँच समिति ने कह दिया आरोप लगा, तो अब ये आरोप सिद्ध होता है तो साबित कदाचार हो जाता है बेटा, साबित असमर्थता हो जाती है। और अगर ये मना कर दे कि नहीं होता तो प्रपोजल समाप्त, अब आगे की प्रक्रिया नहीं चलेगी। फिर देख लो, अगर जाँच समिति न्यायाधीश को दोषी नहीं पाती है तो आगे कोई कार्रवाई नहीं होगी। अगर वे उसे दोषी पाते हैं तो संसद के जिस सदन ने प्रस्ताव पेश किया है उस प्रस्ताव को आगे बढ़ाया जा सकता है। चलिए <clears throat> आगे बढ़ा दो। <clears throat> अब बेटा अब ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। उस प्रस्ताव क्या होगा, उस प्रस्ताव पर जो चर्चा होगी और चर्चा के बाद फिर होगा उस पर मतदान, और मतदान कैसे होगा ये सारी चीज मैंने आपको बता दी है। ठीक है, तो चलिए मतदान हो गया एक सदन में। एक सदन में मतदान के बाद दूसरे सदन में पहुँचा, तो दूसरे सदन में भी बेटा मतदान होना चाहिए, पूरी तरह से पास होना चाहिए। अगर दूसरा सदन पास नहीं करता तो भी प्रस्ताव खत्म। अब दोनों सदन, दो पता है जो कुल सदन सदन की संख्या है, सदस्य संख्या है, उसके बहुमत और उपस्थित और मत देने वालों के दो तिहाई के द्वारा अगर पारित होते हैं, ठीक है नहीं, तब राष्ट्रपति को क्या जाएगी, इस तरह से रिकमेंडेशन जाएगी संसद की, और राष्ट्रपति क्या करेगा, उस न्यायाधीश को हटाने का हटाने की सूचना जारी कर देगा और न्यायाधीश को पद से हटने ये कहता है कि भैया अब तुम हट जाओ। इस तरह से बेटा पूरी प्रक्रिया है। अब आपको ये बात अच्छी समझ में आ गई होगी। जिसको नहीं समझ में आई है वो कमेंट बॉक्स में बताओ मुझे, ठीक है, मैं दोबारा समझा दूँगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। आगे चलते हैं। एक है बेटा acting chief justice. Acting chief justice क्या होता है, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। तो कार्यकारी जो मुख्य न्यायाधीश है, बस याद रखना जो मैं जनरल चीज बता रहा हूं, इसकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है, ठीक है। और कार्यकारी नियुक्ति क्यों क्यों करेगा ये तो आप सोच सकते हो, उस समय मुख्य न्यायाधीश नहीं होगा, उस समय क्या होगा, उस समय मुख्य न्यायाधीश तो होगा नहीं, तभी तो होगा, सीधी बात है। एडहॉक देख लो, एडहॉक को हिंदी में क्या कहते हैं, तदर्थ। बेटा तुम भूल जाते हो, मैं मेरा चेहरा नहीं आ रहा और तुम मुझे बता भी नहीं रहे हो, कैसे करवाओगे तुम? इतने पढ़ने पढ़ाई में बिल्कुल वो हो जाते हो, मेरी याद ही नहीं रहती तुम्हें, हैं? <laughs> कि जज की सर आए या ना आए से कोई फर्क नहीं पड़ता है? <laughs> ऐसे मत किया करो, बता दिया करो कि सर अब तो आ जाओ, काफी देर हो गई है। चलिए <laughs> ओके, एडहॉक जज यानी इसको कहते हैं तदर्थ।
बेटा परमानेंट का उल्टा होता है तदर्थ, पहली बात तो याद रखना। तो जज को कभी-कभी क्या कर, हुआ जाता है कि कुछ समय के लिए बुला लिया जाता है। जैसे आप किसी कोचिंग में गए, ठीक है, आप किसी कोचिंग में गए, कोचिंग में मान लो ज्योग्राफी पढ़ाने के लिए, केवल ज्योग्राफी पढ़ाने के लिए टीचर को बाहर से बुला लिया गया और कहा कि भैया इसको तीस दिनों में ज्योग्राफी खत्म कर दो। तो इस ज्योग्राफी के टीचर ने क्या किया, तीस दिनों में ज्योग्राफी खत्म कर दी, इसका काम खत्म। उसने कहा भैया टाटा बाय बाय जाओ। यही यहाँ पर है। Office of chief justice of India is vacant, नहीं वेकेंट नहीं है इस टाइम पर। <laughs> चलो पूजा मेहरा तुम बहुत दिनों में आई हो आज क्लास लेने के लिए। <laughs> ठीक है, अब यहाँ पे बात समझ रहे हो ना जो मैं एडॉक बता रहा हूँ जो आपको, बिल्कुल अच्छा तुम उसके बारे में बता रहे हो, एक्टिंग चीफ जस्टिस, हाँ बिल्कुल सही बात है, सही बता रहे हो। ठीक है, तो देखो यहाँ पर ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि इसको जो जज की नियुक्ति की जाती है काय के लिए, कि अगर मान लो कि कहीं मामले ज्यादा हैं, ठीक है, और मामलों के लिए क्या बनानी पड़ती है, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनती है। कुछ में अन्य प्रकार की बेंच भी बनती है, और बेंच बनाने में बेटा कम से कम पाँच जज तो होने ही होने चाहिए। अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन गई, काफी बन गई, और उसमें कभी हुआ कि चार तो जज हो गए उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, एक जज की बेटा कमी पड़ गई, ठीक है, कोई फैसला लेना है, ठीक है, और कोई फैसला लेना है तो उसमें एक जज की कमी पड़ गई और supreme court में उस टाइम पे जज था नहीं। तब क्या करता है कि हाई कोर्ट से एक जज को जब तक मामला चल रहा है तब तक एक हाई कोर्ट के एक जज को supreme court का जज टेम्परेरी बना दिया जाएगा। इसी को बोलते हैं तदर्थ। हाँ बिल्कुल पूजा, बिल्कुल सही बता रहे हो, ठीक है, तो इसको कहते हैं तदर्थ। अब आपको समझ में आ गया होगा। जैसे मैंने आपको बताया था किसी कोचिंग में जीएस पढ़ाने के लिए ज्योग्राफी की फैकल्टी को बुलाया जाता है, तो ज्योग्राफी पढ़ाने के लिए बुलाया है उसे, परमानेंट नहीं रखा अपने यहाँ। जैसे उसका और कोचिंग का तब तक संबंध है जब तक ज्योग्राफी खत्म नहीं हो जाती। तो यहाँ पे तदर्थ न्यायाधीश का और supreme court का तब तक संबंध है जब तक कि संबंधित कार्रवाई समाप्त नहीं हो जाती। जैसे ही कार्रवाई समाप्त होती है उसे तुरंत बैक कर दिया जाएगा, भैया जाओ अब आपका काम हो गया खत्म। ठीक है, तो इसको कौन करता है याद रखना, अपॉइंटेड बाय सीजेआई, ये जरूर याद रखना, कभी जल्दबाजी में गलत मत लगा देना कि एडॉक जज की नियुक्ति कौन करता है, मुख्य न्यायाधीश करता है। ये गलत हो जाता है कई कई बार, तो हम कभी राष्ट्रपति लगाए हैं, राष्ट्रपति मत लगाना, याद रखो एडॉक जज की जो नियुक्ति करता है सीजेआई करता है, प्री कंसेंट यानी राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति से।
ठीक है, और साथ ही जिस हाई कोर्ट से उस जज को बुलाया जाता है उसके चीफ जस्टिस से भी करता है। दो से क्या करता है, हाँ, उसकी सहायता से करता है, उसके परामर्श से करता है या उनकी हेल्प लेता है। तो प्री कंसेंट होनी चाहिए राष्ट्रपति की। दूसरी, अगर मान लो इलाहाबाद यानी यूपी से इलाहाबाद हाई कोर्ट से जज बुलाया गया है तो इलाहाबाद का चीफ जस्टिस, अगर पटना से बुलाया गया तो पटना का चीफ जस्टिस, जो बिहार का जो चीफ जस्टिस होगा वो क्या करेगा, उसके ही मर्जी से आप उसे बुला सकते हो, वैसे नहीं। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। अभी थोड़ा सात मिनट और रह गई हैं अभी। तो अब है रिटायर जज, सेवानिवृत्त। तो कभी-कभी क्या होता है, कोई विशेष केस आ जाए, ठीक है, कभी-कभी कोई विशेष केस आ जाता है, ठीक, तो सीजेआई जो है रिक्वेस्ट कर सकता है सेवानिवृत्त जज से कि आप आ जाओ, एक पर्टिकुलर केस है और आप उसमें अपनी सेवाएँ हमें कुछ समय के लिए दे दो। तो सेवानिवृत्त जज से रिक्वेस्ट कर सकता है सीजेआई। बेटा रिक्वेस्ट है, ऑर्डर नहीं दे सकता, क्या आना पड़ेगा, रिक्वेस्ट कर सकता है। रिटायर्ड जज कहेगा तो वो आ जाएगा, वरना उसकी मर्जी होगी, नहीं होगा तो नहीं, उस पर कोई कंपल कंपल्जेशन नहीं है, कोई नहीं है एडॉक जज, एडॉक जज कोई नहीं है। अंशित मिश्रा का लेट आए हो क्या आज, हैं? कि बीच में चले गए थे तुम? बेटा आईपीएल देखने चले जाते हो बीच में, हैं? चलिए, तो कंसेंट ऑफ प्रेसिडेंट बेटा याद रखना है इसमें, ठीक है। तो रिटायर्ड जज को, रिटायर्ड जज को भी बेटा सी सीजीआई क्या करेगा, अपने पास बुलाएगा, ठीक है, ये रिक्वेस्ट करेगा और इसकी नियुक्ति वगैरह नहीं होती है, ये भी याद रखना। तो कंसेंट ऑफ प्रेसिडेंट यानी प्रेसिडेंट की पूर्व कंसेंट से ही ये काम करेगा। अब इसके बाद क्या है, place of supreme court, supreme court की स्थान कौन सा होगा? तो supreme court का स्थान आपको पता है दिल्ली है, लेकिन सीजेआई, ठीक है, जो सीजेआई है अगर राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति से कहीं और भी सिटिंग करा सकता है, इसमें कोई सर, अच्छा शुरू से हो तुम, ओके, अच्छा तुम्हारे कमेंट बहुत देर में आए, मैं, मैं सोच रहा था तुम कहीं चले तो नहीं गए हो, क्योंकि कुछ स्टूडेंट तो मुझे पता है जो जो स्टूडेंट बहुत पूरी क्लास को बढ़िया तरह से पढ़ते हैं, उन्हीं के लिए तो मैं मेहनत करता हूँ, जो तुम पूरी पूरी क्लास को देखते हो। अब तुम्हें इसकी पीपीटी से भी पता चल रहा होगा कि मैं तुमसे कितनी मेहनत कर रहा हूँ उसमें, ठीक है। तो अन्य जजों, अन्य स्थान पर भी ये क्या कर सकता है बेटा, एडोक जज बता तो दिया क्या होता है। एडोक जज इस टाइम पे कोई नहीं है, एडोक जज बस इतना है कि मान लो कोई सुनवाई आ गई, जैसे अयोध्या का मामला था, ऐसे ही मान लो याद रखो, अयोध्या के मामले में मान लो बारह जज बैठे, लेकिन जज की जरूरत कितनी पड़ रही है, तेरह की, तो एक जज मान लो supreme court के पास नहीं है, तो जब तक ये अयोध्या का जो फैसला नहीं होता तब तक एक जज को हाई कोर्ट से बुला लो, यही तदर्थ होता है।
ठीक है, बात समझ में आएगी नहीं? तो ज़रूरी नहीं है कि हाँ ज़रूरी नहीं है कोरम, तो कोरम के लिए तो होना चाहिए, लेकिन साथ साथ क्या होता है कि जैसे कि कभी आ, कभी भी मत, जैसे केशवानंद भारती का केस आया था बेटा, उसमें कितने थे? तेरह जज थे। अब केशवानंद भारती वाला ही जो कोई जो मैटर है वो दोबारा से आ जाए तो अगला जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठेगी वो पंद्रह की बैठेगी, तो इसमें जज की संख्या बिल्कुल सही बात है कोरम। इसके बाद अगर और आ जाएगा सत्रह बैठेगी, हमेशा विषम संख्याओं में बैठती है। ठीक है, ओके, जो दिल्ली है। इसके बाद क्या है, ये प्रोसीडिंग ऑफ supreme court, ये देख लो यहाँ पर बस supreme court की प्रक्रिया, और यहीं पे हमारी क्लास भी हम थोड़ा खत्म कर देंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, अगर संवैधानिक बेंच होगी, ठीक है, अगर कोई संविधान का कोई प्रश्न या विधि का कोई सारवान प्रश्न अंतर्ग्रस्त होगा तो उसमें क्या होगा, उसमें जो बेंच बैठेगी उसमें न्यूनतम पाँच जज होंगे। ठीक है, संवैधानिक, भारी शब्द कोरम, हाँ <laughs> कोरम मतलब होता है हिंदी में गणपूर्ति <laughs> और गणपूर्ति का गणपूर्ति का अर्थ क्या होता है, ठीक है, कि उसके बिना वो कार्रवाई आगे नहीं चलेगी। तो संवैधानिक जो बेंच होती है उसमें न्यूनतम संख्या बेटा होती है पांच। पहली बात याद रखना पांच, इससे ज्यादा हो सकती है, कम नहीं होगी। और अब तक सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठी है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 में ये बैठी थी। ठीक है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, कितने जज थे उसमें? तेरह थे। इसने जो फैसला दिया था नौ चार पे दिया था, चार ने, ठीक है, नौ चार का फैसला आया था, बहुमत का फैसला आया था। वही फैसला आपने सुना होगा आधारभूत ढांचा, आधारभूत ढांचा जो बेसिक स्ट्रक्चर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसका जो स्थापना हुई थी केशवानंद भारती बना वर्सेस केरल राज्य में। ठीक है, ओके। अगर अदर कोई मामला होगा विधि से संबंधित होगा तो उसमें मिनिमम तीन जज होंगे, और ये जितना भी जो कोर्ट होगा वो ओपन कोर्ट होगा, खुले हुए कोर्ट होंगे, गुप्त कोर्ट नहीं होगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि कार्रवाई अंदर बंद कमरे में चलेंगी, खुले में चलेंगी, और मेजोरिटी वर्डिक्ट बहुमत के आधार पर यहां पर फैसला लिया जाएगा। आगे चलते हैं, उच्चतम न्यायालय की स्वतंत्रता। तो इंश्योर कौन करता है उच्चतम न्यायालय की स्वतंत्रता? कि उच्चतम न्यायालय हमारे कार्यपालिका और व्यवस्थापिका की दबाव में नहीं आएगा। ठीक है, तो हमारा संविधान क्या करता है? हमारा संविधान कुछ चीजें ऐसी करता है कि जिससे उच्चतम न्यायालय यानी supreme court का जो जज है वो किसी के दबाव में नहीं आएगा।
बात समझ में आएगी नहीं? ये दबाव में नहीं आएगा। तो इसमें बहुत सारी चीजें दे रखी हैं, जैसे इसकी नियुक्ति की जो प्रक्रिया है वो दबाव में नहीं है। अभी आपको मैंने पूरी नियुक्ति की प्रक्रिया बताई थी। इसके बाद कार्य कार्यकालीन सुरक्षा है, इसे कोई हटा नहीं सकता जल्दी। निश्चित सेवा शर्त है, इसकी सेवाओं में यानी बढ़ोतरी तो की जा सकती है, कमी नहीं कर, कर सकते। इसके वेतन में वृद्धि तो कर सकते हैं, कमी नहीं कर सकते। इनका जो वेतन है संचित निधि से दिए जाते हैं, तो सरकार के ऊपर डिपेंड नहीं है। न्यायाधीश के आचरण की बहस केवल महाभियोग, अगर इनके ऊपर जो महाभियोग जैसी प्रक्रिया अगर नहीं चल रही है तो इनके आचरण पर कहीं भी बहस नहीं हो सकती कि न्यायाधीश कैसी प्रक्रिया भ्रष्टाचार कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो ये हम सदन में भी नहीं बोल सकते। सेवानिवृत्ति के बाद इनकी वकालत पर रोक होती है, वकालत नहीं कर सकते। अब मानना अगर कोई कोर्ट की बात नहीं मानता, चाहे जो चाहे सीएम हो चाहे पीएम हो, ये इनको सजा दे सकती है, जेल में डाल सकती है। अपने स्टाफ की नियुक्ति ये स्वयं कर सकती है, कोई कार्यपाल के ऊपर डिपेंड नहीं होती। ये इनके न्यायिक क्षेत्र में कटौती नहीं की जा सकती, वृद्धि की जा सकती है, और ये कार्यपालिका से पृथक है। ठीक है, ये मैंने बहुत सारी चीजें बता दी। तो ये इंश्योर करता है कि हमारे उच्च न्यायपालिका स्वतंत्र है। ठीक है, तो बेटा आज के लिए सिर्फ इतना ही। तो आज की क्लास इतनी ही चलेगी और कल हम अपने पूरे supreme court को कर देंगे खत्म। कल से बेटा साढ़े आठ बजे क्लास शुरू होगी। जो भी क्लास देख रहा है वो याद रखें, अपने सारे दोस्तों को भी बता दें, साढ़े आठ बजे से हम क्लास शुरू करेंगे। थोड़ा सा क्लास को लंबा करेंगे अभी, और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट आओ, ज़्यादा से ज़्यादा इस जो क्लास का आप फ़ायदा उठाओ। ठीक है, चलिए बाय बाय, टेक केयर, सब अपना ख्याल रखें और जय हिंद।